Hey guys, welcome to Resource Point, this is Rishika. आज अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि अब हमारा सेकेंड ईयर का जो तमिलनाडु की यहाँ पे हायर सेकेंडरी की बुक है हिस्ट्री की, वो हमारी स्टार्ट होने वाली है। फर्स्ट ईयर की जो थी उसमें हमने एंशिएंट हिस्ट्री और मिडेवल हिस्ट्री कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग यहाँ पे Modern History को देखने वाले हैं। तो ये वॉल्यूम वन है, इसके बाद वॉल्यूम सेकंड आएगी। ये एक लेटेस्ट एडिशन है जो कि 2019 का ही आपको एडिशन देखने को मिलेगा। काफ़ी सुंदर बुक है ये, क्योंकि इसमें बिल्कुल से कलरफुल हो चुका है, क्योंकि हमने जो अभी आ, क्लास इलेवेंथ की पढ़ी थी वो थोड़ी सी आपको देखने को मिलेगा कि ब्लैक एंड वाइट था, लेकिन बोरिंग नहीं था। अगर आप लोग को इंटरेस्ट लेके पढ़ना होगा तो आप लोग को वो बुक बिल्कुल बोरिंग नहीं लगेगा, क्योंकि हर एक स्टेटमेंट से क्वेश्चंस निकलते हैं। तमिलनाडु बुक की यही खासियत है, इसलिए जितने भी टॉपर्स हैं वो यहाँ पे सजेस्ट करते हैं कि आप लोग तमिलनाडु बुक को ही रेफ़र करो, क्योंकि एक तो टाइम कम लगता है, एक तो इसमें खास बात यह है कि हर एक टॉपिक का आपको एक ही चैप्टर्स में सारी चीज़ें मिल जाएगी, आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, और जो भी आपको रिविजन करना है तो वो टॉपिक वाइज आप लोग यहाँ पर आराम से कर सकते हो। इस बुक में एक नया चीज़ है कि यहाँ पे लर्निंग ऑब्जेक्टिव आपको बताया जाएगा, जो कि हम लोग ऑलरेडी देखते थे, बट यहाँ पे अच्छा खासा इंट्रोडक्शन भी है, एक बारकोड भी है, जिससे क्या है ना कि आप लोग एनिमेटेड ऑडियो वीडियो ये सारी चीज़ें में आपको हेल्प मिलेगा। साथ ही साथ do you know वाला एक सिस्टम रखा गया है, जैसे हम लोग ने शंकर आई ए एस अकेडमी पढ़ा था ना इन्वायरमेंट की, तो उसमें था did you know, तो यही चीज़ यहाँ पे भी है कि do you know वाली फैक्ट्स है, यानी कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आपको देखने को मिलेगा, बॉक्स के रूप में बनाया गया है, कुछ क्वेश्चंस भी है इसमें और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी है जो कि आपके नॉलेज को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करेगा, आपके अंडरस्टैंडिंग को, यानी कि आप उस टॉपिक को अगर पढ़ रहे हो, समझ रहे हो, तो वो आपको बहुत डेप्थ में ले जाकर समझाएगा। काफ़ी अच्छा है ये चीज़, ये मुझे इस बुक में पर्टिकुलरली बहुत अच्छा लगा। इन्फोग्राफ्स है, बहुत सारे विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, जिससे कि आप लोग की जो कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, जो कॉम्प्लेक्स टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपलर हो जाएगी। इसको हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, कल से आपकी इसके लेसन आना स्टार्ट हो जाएगी। कुछ एक्टिविटीज़ भी दी गई है, यानी कि आप लोग खुद भी वो एक्टिविटीज़ करके जो है बेटर तरीके से सीख सकते हो। अगर आपने एन सी ई आर टी पढ़ रखा है साइंस की या फिर जोग्राफी की, तो उसमें भी बूझो जाने ये इस तरीके का है कि कुछ एक्टिविटीज़ भी आप खुद से करो। फिर उसके बाद समराइज़ किया गया है बहुत ही अच्छे तरीके से, मेन पॉइंट्स में आपको ब्रीफली समराइज़ भी किया गया है। इस समरी से क्या होता है ना कि आप लोग लास्ट मोमेंट में जब रिवीजन करनी होती है तो पूरे चैप्टर्स तो आप लोग नहीं पढ़ सकते हो, लेकिन इस समरी से आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे तो काफ़ी बेटर होगा। साथ ही कीवर्ड्स है, टेक्निकल टर्म भी है जो कि बहुत बेटर तरीके से यहाँ पे आपका एक्सप्लेन किया गया है अलग से, जिसको ग्लॉसरी कहा जाता है। तो जो डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट कुछ कीवर्ड्स होते हैं ना, उसको भी अलग से यहाँ पे डिफाइन किया गया है। लास्ट में आपको हर एक चैप्टर का देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी एक बेटर तरीका है। मतलब कि बहुत, मुझे बहुत अच्छा लगा पर्सनली कि आप उसको भी टाइम टू टाइम रिवाइज़ करते रहोगे तो क्वेश्चंस जो है ना, आप लोग देखोगे कि हिस्ट्री का अगर ट्रिकी बनाना है क्वेश्चंस, तो वो लोग क्या करते हैं कि कुछ वर्ड को, कीवर्ड्स का पूछ लेते हैं कि इसका मतलब क्या था, उस समय मुगल साम्राज्य में इसका मतलब क्या था, ब्रिटिश में इसका मतलब क्या था, तो उस तरीके का क्वेश्चन पूछते हैं। तो ग्लॉसरी को भी यहाँ पर ऐड किया गया है। तो ये सारा चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए आइए इसी के साथ हम लोग कंटेंट भी देख लेते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे हमें पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग राइज ऑफ नेशनलिज्म देखेंगे इंडिया में, फिर उसके बाद एक्सट्रीमिस्ट की बात करेंगे, फिर स्वदेशी मूवमेंट हम लोग देखेंगे, वर्ल्ड वॉर का हमारे इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में क्या इम्पैक्ट पड़ा इसको भी देखेंगे। थोड़ा आप कह सकते हो ना कि ये मिक्सअप है ये बुक। पहले की जो तमिलनाडु की ट्वेल्थ क्लास की बुक थी सेकेंड ईयर की, उसमें क्या था कि थोड़ा अलग था, डिवीजन था, मॉडर्न इंडिया अलग से थे, वर्ल्ड और वर्ल्ड जो हिस्ट्री था वो बिल्कुल अलग से था। लेकिन यहाँ पे इन दोनों को मिक्स कर दिया गया है, यानी कि टाइम लाइन के थ्रू आप लोग को साथ साथ पढ़ना होगा, साथ साथ आप लोग यहाँ पे समझते जाओगे कि World History में भी कौन कौन सी यहाँ पे घटना है जो कि होते गई, उसी के साथ आपको मॉडर्न इंडिया का भी सारा जो है मूवमेंट्स है वो सब भी आपको देखने को मिलेगा। तो एक अच्छा लिंक आप लोग यहाँ पे बैठा पाओगे। रेडिकलाइजेशन की पीरियड देखेंगे, नेशनलिस्ट पॉलिटिक्स की यहाँ पे रीजन देखेंगे, इंडियन नेशनल मूवमेंट का लास्ट फेज देखेंगे, उसके बाद पोस्ट कॉलोनियल इंडिया की रिकंस्ट्रक्शन देखेंगे, सोशो इकोनॉमिक ऑर्डर देखेंगे हम लोग बेटर तरीके से। तो कल से ये स्टार्ट होने वाला है। अगर आप लोग को ये लेसन पूरी देखनी है, ये बुक पूरी आप लोग को कंप्लीट करनी है, तो बस हमारे चैनल के साथ आप लोग जुड़ सकते हो और डेली आप लोग को ये वीडियो जो है वन डे ऑल्टरनेट भी या फिर डेली भी आप लोग को मिलते रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कल से। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.